abhacard और ayushmaancard में से कौन सा card आपको बनवाना चाहिए, इसके बारे में डिटेल से बात करेंगे। अंतर क्या है ये भी बताएँगे, क्योंकि इस वक्त आप सभी बहुत ज़्यादा इसके बारे में रिसर्च कर रहे हैं। तो चलिए बताते हैं वीडियो में पूरी जानकारी, तो डिटेल से देखें। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। ayushmaancard और abhacard में क्या अंतर है, कौन सा card हमें बनवाना चाहिए या कौन सा card आपको ज़्यादा लाभ देगा, है ना, तो उसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। ग्रामीण और शहरी इलाके के लोगों को, ग्रामीण लोगों को कौन सा card बनवाना चाहिए और शहरी लोगों को कौन सा card बनवाना चाहिए, इसके बारे में हम डिटेल से बात करेंगे, इसलिए पूरी वीडियो को ज़रूर देखिएगा। और चलिए बताते हैं आपको जानकारी, क्योंकि इस वक्त मतलब मैंने abhacard और ayushmaancard को लेकर के बहुत पहले वीडियो बनाई थी, वो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इस वक्त देखी जा रही है और सवाल भी लोगों के बहुत ज़्यादा आ रहे थे, इस वजह से मैंने ये वीडियो बनाया है। चलिए बात करते हैं पहले दोनों के बारे में और दोनों में क्या अंतर है और दोनों में से कौन सा card आपको बनवाना चाहिए, कौन सा card नहीं बनवाना चाहिए या कौन सा card किस व्यक्ति को लाभ देगा। आयुष्मान भारत आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्गों के लिए लोगों को सस्ती स्वास्थ्य सेवा प्रदान करने के लिए भारत सरकार द्वारा शुरू की गई एक प्रमुख स्वास्थ्य सेवा परियोजना है। आयुष्मान भारत हेल्थ card यानी कि ayushmancard, Ayushman Bharat health account दोनों ही आयुष्मान भारत yojna के तहत योजनाएँ हैं, लेकिन अलग-अलग लाभ और विभिन्न आय समूहों के लिए ये योजनाएँ बनाई गई हैं और ये दोनों कार्डों को बनाया गया है। तो कई लोगों को ayushmaancard और abhacard में अंतर समझने में मुश्किल होती है, लेकिन इस वीडियो से आपकी सारी मुश्किलें शांत हो जाएंगी या आपकी सभी मुश्किलों का यहाँ पर जवाब मिल जाएगा। आपके सभी जो भी डाउट होंगे, सवाल होंगे, सब क्लियर कर देंगे। आयुष्मान भारत card यानी कि आज देखिए ayushmaancard बोलिए या आयुष्मान भारत card बोलिए, वो एक ही है, ठीक है, मगर जो abhacard है वो अलग है। तो जान लेते हैं, दो स्वास्थ्य पहल शामिल हैं, प्रधानमंत्री जन आरोग्य yojna और भा-, Ayushman Bharat health and wellness centre. 23 सितंबर 2018 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा शुरू की गई PMJAY yojna गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य देखभाल के साथ समाज के आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों की मदद करने के लिए शुरू की गई है। इसकी स्थापना के बाद से 50 करोड़ से अधिक लाभार्थियों ने इस yojna में अपना नामांकन कराया है।
yojna के लाभार्थियों को देश में कहीं भी किसी भी प्राइवेट या सरकारी पीएमजेएवाई संबद्ध अस्पताल में स्वास्थ्य सेवाओं का लाभ उठाने के लिए एक ई card, यानी कि आमतौर पर आमतौर पर भाषा में हम बोले तो आयुष्मान भारत card के रूप में जाना जाता है। और ayushmaancard जो होता है ये इसलिए बनाया जाता है कि इससे पाँच लाख का आपको मुफ्त में इलाज आपको सरकार प्रोवाइड कराती है इस card को अगर आप बनवाते हैं। अभी हाल ही में आयुष्मान अभियान भी चल रहा था आयुष्मान के लिए, ayushmaancard बनवाने के लिए। अभी इस वक्त भी चल रहा है ayushmaancard, अभी भी जो लोग नहीं बनवाए हैं बनवा सकते हैं, अभी समय सीमा समाप्त नहीं हुई है। अब जान लेते हैं कि 27 सितंबर 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत में स्वास्थ्य सेवा प्रक्रिया को डिजिटल बनाने और आरोग्य सुविधाओं को मजबूत करने के उद्देश्य से Ayushman Bharat digital mission A B D M का शुभारंभ किया। ए बी डी एम के तहत प्रत्येक नागरिक अपना आयुष्मान भारत हेल्थ अकाउंट आभा बना सकता है, जिसे रूप शुरू से शुरू में abhacard आधा या फिर आभा हेल्थ आईडी card के नाम दिया गया था। तो आपको बता देना चाहेंगे कि हेल्थ आईडी या आभा एक चौदह अंकीय विशिष्ट आईडी होती है, जिसका उपयोग किसी भी व्यक्ति को अपने मेडिकल रिकॉर्ड को डिजिटल रूप से सेव करने के लिए और सहेजने के लिए किया जा सकता है और उन्हें डॉक्टरों, स्वास्थ्य बीमा कंपनियों के साथ सुरक्षित रूप से साझा कर सकता है। डिस्क्रिप्शन से लेकर लैब रिपोर्ट तक स्वास्थ्य संबंधित सभी विवरण इस से लेकर डायग्नोसिस रिपोर्ट तक व्यक्ति abhacard में सभी दस्तावेज स्टोर करके रख सकता है। यानी कि ये एक card एक प्रकार से प्रकार से स्टोरेज होगा कि जैसे कि आमतौर पर क्या होता है कि लोग जैसे लोग इलाज करवाते हैं, किसी भी चीज़ की जांच करवाते हैं तो कई उनके कागज़ हो जाते हैं जो इधर उधर गुम भी हो जाते हैं, कुछ मिलते हैं कुछ नहीं मिलते हैं और उनको परेशानियां भी होती है। कहीं भी जाना है तो वो सारे कागज़ को लेकर के जाएं तब उनका इलाज होगा। कौन सा डॉक्टर इलाज कराया करा था, क्या क्या इनका ट्रीटमेंट अभी तक हुआ है, या फिर कौन सी मेडिकल चीज़ें इनके लिए लागू की गई थी, इनको क्या खिलाया गया है, मेडिकल कौन सी दवाएं यूज़ हुई हैं, तो उन सभी का रिकॉर्ड जो है इस abhacard में रखा जाएगा। सरकार ने एक ऐसा नियम लागू किया है। तो चौदह अंक की विशिष्ट आईडी होगी जो आप भी जब भी डॉक्टर के पास जाएंगे इस abhacard को लेकर के जाएंगे और तो इस abhacard से आपको आ, आ, सारी सुविधाएं मिल जाएंगी और डॉक्टर उसी abhacard से उस अंक को निकाल करके उससे सारा आपका जानकारी ले लेगा, या फिर जो भी उसमें डिजिटल रूप से रिकॉर्ड किया गया है मेडिकल आ, आ, मतलब कि जो भी आपका है, मतलब रिपोर्ट रिकॉर्ड हुई है तो वो डॉक्टर वहाँ से चेक कर लेगा और जान जाएगा कि हाँ आपने यहाँ यहाँ जांच कराया था, ये ये बीमारी है आपको, वो सब कुछ जान जाएगा वहाँ से, उसके आगे से वो प्रक्रिया शुरू करेगा। तो इसलिए ये abhacard को बनवाना अत्यंत आवश्यक हो जाता है आप सभी के लिए। तो ये है abhacard, ठीक है। abhacard में कोई भी पैसा आपको नहीं मिलता है, ना तो इससे आपका कोई मुफ्त में इलाज होता है। जो ayushmaancard होता है उससे पाँच लाख का मुफ्त में आपका सरकार इलाज करवाएगी, पाँच लाख का मुफ्त इलाज आप ले सकते हैं उस card से। और abhacard से आपने देखा कि इसमें डॉक्यूमेंट्स आपके सहेजने के लिए इस abhacard को बनाया जा रहा है। तो ayushmaancard एक परिवार को प्रतिवर्ष, आप लोग जान लीजिए, यहाँ पर हम आपको बता देना चाहेंगे कि इसके लाभ क्या हैं। तो एक परिवार, जैसे ayushmaancard जो है, एक परिवार को प्रतिवर्ष पाँच लाख का बीमा कवरेज दिया जाता है। और यह card प्राथमिक और द्वितीयक और तृतीयक स्वास्थ्य सेवाओं को कवर करता है। कवरेज में अस्पताल में भर्ती होने के तीन दिन और अस्पताल में भर्ती होने के पंद्रह दिन बाद तक का खर्च शामिल है। ऑपरेशन लागत सहित लगभग चौदह सौ प्रक्रियाओं की लागत card द्वारा कवर की जाती है। ayushmaancard का मुख्य उद्देश्य आर्थिक रूप से वंचित लोगों को आसान स्वास्थ्य सेवाएं तक पहुंचाने बनाने पर मदद मिलती है। और आ, एक बार बता दें आपको, abhacard जो लोग बनवाएंगे उनको उसमें एक बीमा कवरेज भी उसमें दिया जाता है, ठीक है। बीमा भी, स्वास्थ्य बीमा भी उसमें होता है। अब आपको बना बता दें कि इससे लाभ आपको क्या होंगे। तो जान लीजिए कि आभा स्वास्थ्य रिकॉर्ड तक आसान पहुंच को सक्षम बनाता है। आभा के साथ एक व्यक्ति के पास सभी व्यक्तिगत स्वास्थ्य रिकॉर्ड को लिंक करने का विकल्प होता है, जो दीर्घकालिक स्वास्थ्य इतिहास के रूप में सुरक्षित रूप से रहता है। यानी कि लंबे समय तक आपका जो भी स्वास्थ्य रिकॉर्ड है वो उसमें सेव रहेगा। हेल्थ आईडी एक सुरक्षित और सुरक्षित वातावरण में डॉक्टर को डिजिटल रूप से एक्सेस करने में सक्षम बनाता है। हालांकि abhacard को card धारक की सहमति से ही उपयोग किया जा सकता है, यानी कि जो व्यक्ति का नाम है उसी की सहमति के बिना इस card को यूज़ नहीं किया जा सकता। कोई हितधारक आपकी व्यक्त और सूचित सहमति के बाद ही आपके स्वास्थ्य और चिकित्सा विवरण का उपयोग कर सकता है। यानी कि जब तक आप परमिशन नहीं देंगे कोई भी आपका इस card का मिसयूज़ नहीं कर सकता है। आपकी सहमति होगी तो ही ये उपयोग में लाया जा सकेगा। आभा मजबूत सुरक्षा और एन्क्रिप्शन तंत्र के साथ बनाया गया है और आपकी सहमति के बिना किसी को भी आपके विवरण मेडिकल रिकॉर्ड तक पहुंचने में अनुमति नहीं देगा।
अब हम आपको बता देना चाहेंगे, आयुष्मान भारत कार्ड देख लीजिए और abhacard, अंतर आप समझ लीजिए। कम आय वाले लोग इस कार्ड का लाभ उठा सकते हैं और आभा हेल्थ का लाभ, हाँ, abhacard का लाभ सभी वर्गों के लोग उठा सकते हैं, अमीर हो गरीब हो सभी उठा सकते हैं, ग्रामीण शहरी सभी उठा सकते हैं। आयुष्मान भारत कार्ड को केवल और केवल ग्रामीण या गरीब इलाकों के लोगों के लिए बनाया गया, शहरी इलाके के लोग भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, हालांकि वो गरीब होने चाहिए, गरीबी रेखा से नीचे होने चाहिए। भारत सरकार आयुष्मान यो, yojna को शुरू की थी, इस या ayushmaancard बनवाना शुरू की थी और इसे भी भारत सरकार की एक पहल ही आप समझिएगा। आयुष्मान भारत ayushmaancard धारकों को पाँच लाख का मुफ्त इलाज मिलेगा। और आभा में क्या है कि खाता धारक अपने स्वास्थ्य रिकॉर्ड को एक आप सभी को बता दें कि abhacard और ayushmaancard दो के दोनों कार्ड बनवाना आपके लिए ज़रूरी है, क्योंकि एक कार्ड अगर आपके पास है दूसरा कार्ड नहीं है तो आपको कोई लाभ नहीं मिलने वाला है। इस वक्त जो जानकारी आ रही है उसके मुताबिक आपको हम बता रहे हैं कि यहाँ पर आपको ayushmaancard और abhacard दोनों कार्ड बनवाना पड़ेगा और दोनों कार्ड को एक साथ आपको ले जाना है। जब भी आप इलाज करवाने जाएंगे या एक्स वाई जेड किसी चीज़ के लिए अस्पताल जाते हैं तो आपको दोनों कार्ड ले जाना अनिवार्य है। तो इसलिए दोनों कार्ड आप बनवाएं। अंतर वगैरह मैंने आपको सब समझा दिया है। कोई और जानकारी चाहिए तो कमेंट में लिख सकते हैं। इसी की तरह की अपडेट आगे भी पाने के लिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। कोई भी सवाल है तो कमेंट में लिखना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में।